आपने देख लिया कितना लाजवाब ये बनकर तैयार हुआ है। सच मानिए ये आलू patties बेकरी से कहीं ज़्यादा अच्छा आप घर पर बना सकते हैं। थोड़ी सी मेहनत इसमें ज़रूर है, लेकिन इसका जब आपको रिजल्ट मिलता है ना तो बस दिन बन जाता है। बहुत ही लाजवाब, बेकरी से भी ज़्यादा अच्छा ये आलू patties आप घर पर बना सकते हैं। तो आइए बनाते हैं बेहद आसान तरीके से। तो आलू patties बनाने के लिए ना हमें चाहिए मैदा। तो ये दो कप मैदा ले लिया है मैंने और ये जो मेजरिंग कप है ना ये 250 फिफ्टी एम एल का है। तो इससे दो कप मैदा और अब इसमें वन फोर्थ छोटा चम्मच नमक डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। बस और कुछ इसमें डालना नहीं होता है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और जिस तरीके से हम पूड़ी के लिए आटा तैयार करते हैं ना, यानी कि कड़ा आटा तैयार करते हैं, उसी तरीके का आटा हमने तैयार कर लेना है। अब इसके ऊपर एक छोटा चम्मच तेल डालकर तीन चार मिनट के लिए और गूंथ लेंगे। इससे क्या है, ये जो आटा है ना अच्छे से चिकना हो जाएगा। तीन चार मिनट इसको गूंथने के बाद ना करीब 10 से 15 मिनट के लिए इसे ढक कर रख देंगे। देखिए करीब 15 मिनट हो चुका है इसे रखे हुए। अब एक बार फिर से इसे तीन चार मिनट के लिए अच्छे से गूंथ लेंगे। इससे क्या है, ये जो आटा है ना बहुत ही अच्छा चिकना हो जाएगा। देखिए इस तरीके से इसे फ्लैट कर लेंगे। अब काउंटर टॉप पर ही ना हल्का सा मैदा डस्ट करें और इसे अब बेलेंगे। पहले हाथ से अच्छे से बराबर कर लें इस तरीके से रेक्टेंगल। जैसा आपको वीडियो में दिख रहा है ना, बस उसी तरीके से आप करते जाएं। ये जो आलू patties है बहुत ही लाजवाब बनेगा। बस ये है कि इसमें जितने भी प्रोसेस मैंने बताए हैं ना, एक एक करके आपने फॉलो करना है। बस इसके ऊपर हल्का सा मैदा एक बार फिर से डस्ट करें और बस इसे अब हम बेल लेंगे।
देखिए इस तरीके से मैंने बेल लिया है। अब इसके ऊपर ना हमने बटर लगाना है। बटर रूम टेम्परेचर का होना चाहिए, मेल्ट एक बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो जब आप इसे फोल्ड करेंगे या बेलेंगे ना तो वो बाहर निकलने लगेगा। तो ये थोड़ा ज़्यादा मेल्ट हो गया है, लेकिन आप रूम टेम्परेचर का बटर इस्तेमाल करें। बस ये करीब 80 ग्राम बटर मैंने लिया है, तो पूरे 80 ग्राम बटर ना इसके ऊपर हम लगा देंगे। ये बटर ज़्यादा नहीं है, इतना आप वेट से ले ले लें और फिर इसके ऊपर लगाएं। बस अच्छे से मैंने लगा लिया है। अब इस तरीके से हमने फोल्ड करना है। और सच बताऊं, इसे बनाने में भी ना बड़ा मज़ा आता है। बस इस तरीके से हम फोल्ड कर लेंगे, यानी कि एक दूसरे के ऊपर रखते हुए कवर कर लेंगे। अब क्या है ना, इसको हमने फ्रिज में रखना है कम से कम एक घंटे के लिए। आप मिनिमम आधा घंटा तो ज़रूर रखें, मैक्सिमम एक घंटा तो आप रख सकते हैं। बस इस तरीके से हम प्लास्टिक शीट ले लेंगे और बस इसे अब अच्छे से रोल करके ना इसमें फ्रिज में रख देंगे करीब आधे से एक घंटे के लिए। इससे क्या है, इसमें जो हमने बटर लगाया है ना वो बहुत ही अच्छे से इसमें सेट हो जाएगा। फिर इसे हमने बार-बार बेलना है तो इसको हम बहुत आसानी से बेल सकते हैं। और यही वो तरीका है जिससे ये जो आलू patties की जो परतें हैं ना, बहुत ही पतली पतली होती हैं, वो इसी प्रोसेस से होती हैं। देखिए करीब एक घंटा मैंने इसे रखा था और ये बहुत ही अच्छे से सेट हो गया है। अब एक बार फिर से काउंटर टॉप पर ही मैदा डस्ट करें और इसे बेल लें। बस हल्का सा बेलना है। अब देखिए बटर जो है ना, बस हमने एक ही बार लगाया है, बार बार नहीं लगाना है। मेजरमेंट में मेजरमेंट भी मैंने आपको बता दिया है कितना रखना है। बस अब इस तरीके से बेलने के बाद ना फिर से हम फोल्ड करेंगे और वापस से उसी प्लास्टिक शीट में इसे हम आ, फोल्ड करके फ्रिज में रख देंगे करीब आधे घंटे के लिए। और ये काम करना है हमने चार बार। तो चलिए अभी इसको हम दूसरी बार रखने जा रहे हैं फ्रिज में। देखिए दूसरी बार भी हमने फ्रिज में आधे घंटे के लिए रख दिया था और बस इसको एक बार फिर से हम बेल लेंगे आधे घंटे बाद और एक बार फिर से इसको हम फोल्ड करेंगे। बस अब इसे फिर वापस से हम प्लास्टिक शीट में फोल्ड करेंगे और आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। अब ये जो है ये तीसरी बार मैं रख रही हूँ।
तो चलिए ये देखिए, मैंने इसको आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था। अब फिर से इसको आप खोलें, काउंटर टॉप पर आप मैदा डस्ट करें और इसे अच्छे से बेल लें। बस हल्का हल्का आपने फैलाना होता है कि आप इसे अच्छे से फोल्ड कर सकें। जिस तरीके से मैं वीडियो में दिखा रही हूँ ना, बिल्कुल उसी तरीके से आप जब करेंगे तो कोई गलती नहीं होगी। चलिए इस तरीके से इसे फोल्ड कर दें। अब इसे फाइनल हमने रखना है, यानी कि इसके बाद अब इसे हम कट करके बनाएंगे, यानी कि बेलेंगे फिर कट करेंगे। तो पहले तो इसे आप आधे घंटे या एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दें और तब तक क्या करें ना, इसकी स्टफिंग बना लेते हैं। तो इसको अब वापस हम प्लास्टिक शीट में रैप करेंगे और फ्रिज में करीब आधे से एक घंटे के लिए रख देंगे। यानी कि इस प्रोसेस को आपने चार बार करना है। बस जिस तरीके से मैंने बताया है ना, उस तरीके से अगर आप इसे बनाते हैं तो पहली बार में ही ये जो आलू patties है ना, बेहद लाजवाब बनेगा, यानी कि मार्केट से कहीं ज़्यादा अच्छा बनेगा। तो चलिए इसकी स्टफिंग की तैयारी कर लेते हैं। तो इसके लिए एक पैन में एक चम्मच तेल गरम करें, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा हरी मिर्च डालकर कुछ सेकंड्स के लिए भून लें। अब इसमें तीन उबले हुए आलू डाल दें। ये भी मैं बेहद आसान तरीका बता रही हूँ ताकि आप कभी भी फटाफट से इसे बना सकें। एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, नमक डाल दें आप स्वाद के अनुसार और इसी के साथ ये कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाला है मैंने। बस अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और तीन चार मिनट के लिए भून लेंगे मीडियम फ्लेम पर। सच मानिए इतना जो मैंने इसमें डाला है ना, बस इसी से जो इसका फ्लेवर है ना, एकदम मार्केट जैसा आया था। बस अच्छे से मैंने इसे भून लिया है। अब इसे एक बोल में निकाल कर एक साइड रख लें। आप चाहें तो इसे पंखे के नीचे भी रख सकते हैं ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए। देखिए फाइनली अब ये आ गया है आलू patties बनाने के लिए। इसे पूरे चार बार मैंने फ्रिज में रखा है। हर बार बेल कर प्लास्टिक शीट में रैप किया है और इसे रखा है आधे से एक घंटे के लिए। बस इसी तरीके से ये जो शीट है ना, तैयार की जाती है। बस एक बार फिर से काउंटर टॉप पर मैदा डस्ट करें, इसके ऊपर भी मैदा डस्ट करें। अब इसे पतला सा बेल लेंगे, लेकिन बड़े आराम आराम से बेलना है, जल्दबाजी नहीं करनी है। जिस तरीके से ये आपको वीडियो में दिख रहा है ना, बिल्कुल उसी तरीके से आपने बेलना है। मैं आपको अभी दिखाऊंगी कि इसे कितना पतला हमने बेलना है। इसे बनाने में थोड़ी मेहनत तो ज़रूर है, लेकिन जब ये बन जाता है ना तब लगता है कि इसे तो हम कभी भी बनाएंगे, क्योंकि मार्केट में पता नहीं वो लेयरिंग किस किस चीज़ से करते हैं उसका तो कुछ पता नहीं, लेकिन घर पर आप बहुत ही अच्छे तरीके से बनाते हैं। देखिए इसकी जो थिकनेस है ना, इतनी ही रखनी है। अब इसे बराबर हिस्सों में कट कर लेंगे। उससे पहले इसके किनारों से ना हल्का हल्का हटा लेंगे, ताकि जब इसे हम बेक करेंगे ना तो इसकी जो परतें हैं बहुत ही अच्छे से खुलेंगी। तो बारीक सा लेयर आप हटा लें किनारों से। देखिए इसमें इक्वल साइज़ के ना आप नौ patties बना सकते हैं। बस अब क्या करना है, जो हमने आलू की स्टफिंग तैयार की है ना, उसको हम बीच में इस तरीके से आयताकार यानी रेक्टेंगल बनाते हुए इसमें रखेंगे। हल्का सा पानी का लेयर लगा लेंगे ताकि ये आगे से ना हल्का सा चिपकाएं, बहुत ज़्यादा इसको प्रेशर देने की ज़रूरत नहीं है, बस साइड से हमने दबाना नहीं है। इस तरीके से सारा जो आलू patties है ना उसको बनाकर तैयार कर लेंगे। अब इसे एक बेकिंग ट्रे पर लगा देंगे इस तरीके से। बेकिंग ट्रे पर मैंने बेकिंग पेपर नहीं लगाया है, हल्का सा बटर लगा दिया है। पेपर लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस आप बटर लगाकर भी इसे बेक कर सकते हैं। बस ये मैंने सारा ट्रे पर रख दिया है। अब इसके ऊपर हल्का हल्का दूध लगा दें और अपने ओटीजी को 180 डिग्री पर 10 मिनट के लिए प्री हीट कर लें। उसके बाद इसे 35 से 40 मिनट ना हम 180 डिग्री पर बेक करेंगे। इसमें मैंने चारों जो रॉड्स हैं ना उसको ऑन रखा है। लास्ट में इसको पाँच से सात मिनट मैंने हाई फ्लेम पर बेक कर लिया था ताकि इसके ऊपर और नीचे अच्छा सा कलर आ जाए। तो बस ये हमारा आलू patties बनकर तैयार है। सच मानिए फ्रेंड्स, ये इतना ज़्यादा लाजवाब बना था कि बस मैं आपको शब्दों में बता नहीं सकती।
कि ये कितना अच्छा लगा था। बस बनाते ही ना ये ख़त्म हो गया था। तो इस रेसिपी को आप बनाइएगा ज़रूर और बनाने के बाद फीडबैक देकर बताइएगा भी ज़रूर। और रेसिपी से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। चलिए इसकी आवाज़ सुनाती हूँ मैं। देखिए बेहद लाजवाब ये बनकर तैयार हुआ था। तो इस रेसिपी को आप बनाइए, खाइए, फीडबैक भी दीजिए और मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। Thank you.